हलो गाईज, वेलकम टू देविश क्लासिज लास्ट वीडियो में हमने देखा था कैसे इंडियन रूलर्स का और बिटिशर्स का कॉन्फिक की स्टार्ट हुआ था और आज का हमारा टॉपिक है इस्ट इंडिया कंपनी बिगिंस ट्रेड इं बैंगॉल कैसे बिटिश इंडिया कंपनी ने बैंगॉल में ट्रेड स्टार्ट किया तो सबसे पहले उन्होंने जो फैक्टर सेट अप किया वो नियर ऑन दे बैंग्स आफ रिवर हुगली इन 1651 उसके बाद में वहां से जो कंपनी के जो ट्रेडर्स होते थे जिने फैक्टर्स बोलते थे उन्होंने वहां से ऑपरेट करना स्टार्ट कर दिया दीरे दीरे बाद में लेटर कंपनी गौट जमिंदारी राइट्स आफ त्री विलेजिस कालिकट जो बाद में जाके कलकत्ता सेटी बन गया फेमस हुआ कलकत्ता के नाम से सत्नौती एंड कोविनपूर जमिंदारी राइट्स के मतलब है कि कंपनी जो एक प्राइवेट कंपनी है वो यहां पे अब जमीन वगएरा ओन कर सकती है और अपना जो है ट्रेड वगएरा कर सकती है next further development जो कंपनी में का हुआ के they pursued it उन्होंने ओरंजेव जो मुगल एम्परार थे उस तरहें और अरंजेव को मना लिया और और अरंजेव ने एक फर्मान इसू किया फर्मान का मतलब होता है एर रोयल ओडर एर रोयल संक्शन जिससे कंपनी को भारत में ट्रेड करने के आज अलादे मिल गई without any duty without any duty मतलब without any tax or without any tax yes so after this but इससे एक problem arise हो गया क्योंकि यह जो फर्मान था यह सिरिफ अलादे देता था कंपनी को duty-free without any tax trade करने का लेकिन जो कंपनी के officials थे they also started refusing to pay duty on their private trade वो लोग क्या करते है कि जो company को officers थे वो भी जो tax है जो duty है वो मुगल emperor को देने से मना करने लगे तो इसकी वज़े से क्या हुआ कि जो बंगाल का जो प्रोविंस है क्योंकि हम देख रहे हैं कि यह जो शुरुवात उन्हें ट्रेड की करी वो बैंगॉल में खरी है अभी ब company के साथ नहीं अलग वो अपना private trade करते थे तो उसके भी टैक्स नहीं दे रहे थे जिसकी वज़े से बंगाल को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा था revenue का पैसे का बहुत बड़ा नुकसान हो रहा था इसकी वज़े से सीधे सीधे यह जो company है private company है British Eastern Company उनका बंगाल के रूलर को देखने से पहले हम देखते हैं कि उस टाइम बंगाल में जो famous rulers थे वो कौन-कौन से थे क्योंकि बंगाल एक सूबा था Mughal के अंडर में और हमने पहले भी beginning of the chapter हमने देखा था कि कैसे जो later Mughals थे वो weak थे और बंगाल के जो सूबेदाश थे उन्होंने डिक्लेर कर दिय independence from the Mughals so जो पहले जो founder of बंगाल थे we can say founder of बंगाल in the sense के जो जन्होंने डिक्लेर किया independence from Mughal तो वो थे सबसे पहले बंगाल के जो ruler थे वो थे नवाब मुर्शित उली खां उसके बाद जो ruler आए वो नवाब अलिवर्दी खां और उसके बाद जो ruler आए नवाब सिराजुत दौला ये सभी के सभी बहुती ताकतवा rulers थे प्रशाशर में, administration में कुशल थे strong rulers थे सभी के सभी और हम जाते हैं कि जो famous battle of classy हुआ था वो petitions और सिराजुत दौला के बीच में हुआ था क्योंकि अभी जो मैंने discuss किया आपको मैंने बताया कि company के जो officers थे वो private trade कर रहे थे और टैक्स नहीं पे कर रहे थे इसके काफी loss हो रहा था Bengal को तो इसी वज़े से जो ये dispute हो रहा था वो इसी वज़े से ये जो विवाद है जो इतना increase हुआ Bengal के बीच में बंगाल के रूलर्स नवाब के बीच में और British के बीच में और जैसे मैंने कहा गिए सभी प्रिशाशन में कुशल थे administration में कुशल थे इन तीनों रूलर्स में refuse कर दिया जो ये company है इस इंडे company उनको concession देने से उनको अपने कोई मिंट करने से they also stopped company from fortifications जो company हेरा बंदी कर रहे थी अपनी factories के आस पास areas को covered कर रहे थी उन सब जो भी इनको ये benefit मिल रहते पहले वो सारे इनों ने बंद कर दिया so all this led to confrontation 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 मतलब आपस में च्रगड़ा होना company के officers company और जो बंगाल के नवाब हैं इसी बात को लेके उनके बीच में आपस में बहुत ज्यादा विबाद होने लगा जगड़े होने लगे start हो गया and finally this led to the historic battle of plasi जो की 1757 में हुआ था तो देखते हैं के battle of plasi guys बहुत ही important है exam point of view से जो की 1757 में हुआ था और आप जानते हैं कि यह मैंना भी पहले भी बताया कि यह battle जो start हुआ था यह हुआ था बिटिशर्स और नवाब सिराजुद दौला के बीच में तो थोड़ा से इसका background जान लेते हैं कि क्यों what was the immediate cause of battle of plasi तो इसका जो background है सिराजुद दौला एक ऐसे ruler थे यहां मैं कहूं कि जो सबसे first ruler थे जिन्होंने अंग्रेजियों के बारे में बिल्कुल सही अंदाजा लगाया कि उनका motive क्या है और इसलिए उन्होंने बिटिशर्स के अगेंज यह जो बिटिश इस इंडे कंपनिय है उसके अगेंस्ट सिराज अटेग दा इंग्लिश वैक्ट्रियक कासिम बजार कासिम बजार में भी अंग्रेजों ने फैक्ट्री डाली थी जहां पर अपना समान स्टोर करते थे बूड्स जो पर्चेस करते थे उसको वहां बाना रखा तो मिना न और वहां पर उसको एक्तितर हुआ से रोप अगयार में आगे खेंबू से उसको वहां सील करते थे बूड्स डैक्ट्री अंग्लिश फैक्तरी धेयंग कासिम बजार विट्ह थेटेए थाटीफॉजंड सूल्डेर्स वहां पे सिराज ने अपने आर्मी के साथ ऑर धेक चासिम बजार में और उन्हों सबको पकड़ लिया और उनके जो शिप्स वगेर आ रहे थे बाहर चो उनको ब्लॉग कर दिया उनकी एंट्री पेंड कर दिया सो आफ्टरवर्स ही मूव टू कलकत्ता उसके बाद उसने जो नेक्स टार्गेट था वो उसका कलकत्ता था जहां पर भी उनका फैक्ट्री था बिटिशर्स की सो देख लेते हैं बैटल में कौन-कौन इंवल्व था बैटल उप्लासी हुआ आप जैसे मने बताया कि नवाव और बंगाल जो सिराजुदौला थे वर्सिस बिटिशर्स और जो बिटिशर्स का लीडर था वो था रोबर्ट क्लाइव रोबर्ट क्लाइव तो इसका जो र बिटिशर्स ने और उसको मार दिया तो इसको हम कह सकते हैं डिसाइसिवली इट वास्ट मेजर विक्ट्वी ऑफ बिटिश इस्ट इंडिया कंपनी इन इंडिया इसके बाद उनको इसके बहुत सारे बैनिफिट्स मिले बैंगॉल के अंदर लेकिन यहां में एक चीज़ आ इकवल लेवल पे नियुआ क्योंकि पहले ही जो बिटिशर्स इंडिया कंपनी थि उन्होंने जो सिराज की कमांडर्स थे उनको रिश्वत अगरा दे इती ब्रायब दे दिया था तो उन्होंने सिराज की तरफ से लड़ाई करी ही नहीं जिससे सिराज ऑदोला अकेला पढ इसमें उसनोंने चल्का प्रियोग भी किया, बिटिशर्स में. बिटिशर्स डिफिटिट सिराज दौला इन बैटल ऑफ प्लासी उसके बाद उन्होंने एक महां पे पॉपेट नवाब, एक कटपुतली को उन्होंने थ्रोन पे बिठा दिया, जिसका नाम था मीर जाफर. सो आफटर सिराज दौला, मीर जाफर बिकेम दा नवाब ऑफ बंगाल, बंगाल का नवाब मीर जाफर बन गया, जो कि एक कटपुतली था, वो अंग्रेजों के इशारे पे काम करता था, पिटिशर्स के इशारों के इशारों के काम करता था, उसके बाद, जब उन्होंने इतना धन वो उससे लूट सकते थे बिटिशर्स, उसके बाद, जब उनके किसी काम का निराथ और उने फिर महाँ पे, मीर जाफर के सन इन लोग, मीर कासिम को नवाब बना दिया बंगाल का, फिर वो उससे जितना पैसा लूट सकते थे, क्योंकि बिटिश इस इंडिया अपनी पर उनको अपना भी एक डाकरम मैंटीन करना था, अदर्वाइस जो लोग थे, वहां के जो नवाब थे, नवाब के एंडर जो प्रिजा थी, जो बंगाल के जो जनता थी, उनका भरोसा अपने नवाब में से हड जाता, तो इसी दिए, वो सारी बात भी बिटिशर् परते थे, तो ये डिस्प्यूट अराइज हो जाता था बिटिशर्स और नवाब्स के बीच में, यहाँ पर मैं एक इंपोर्टन चीज, एक इंपोर्टन कुशन डिस्कस करना चाहता हूँ, कि बिटिशर्स और नीर कासिम के बीच में ही, बैटल ऑफ बगसर हुआ था, जो हैं बैटल ऑफ बगसर में, बिटिशर्स वर्सेश, मिर कासिम, वर्सेश, मुगल किंग, यह तीनों एक साथ थे, मिर कासिम, मुगल किंग, और नवाब ओफ अबथ, शूजव दौना, यह तीनों की एक आर्मी थी, और यह सिछ expandedlles के साथ लड़े, उसके बाद भी ये बैट हार गये 1764 में बैटल गुआ था उसके बाद मीर कासिम के बाद अगें कंपनी ने मीर जाफर को नवाब बना दिया अगें री इंस्टेटेड मीर जाफर उसके बाद मीर जाफर की डैथ हो गई 1765 में मीर जाफर जब तक नवाब रहा बंगाल का वो अंग्रेजों की कटपुतली रहा और बिटिश ने उससे खूब सारा पैसा कमाया मीर जाफर हैड तो पे रूपीज फाइब लेक एवरी मंथ बट अ कंपनी वांटेड मोर तो फाइननस इस वार फॉर ट्रेड एक्सेक्टर तो इसी को इसी कॉंटेस्ट में रॉबर्ट क्लाइव ने एक स्टेटमेंट दिया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कुशन एक आफ्टरवर्ड हम देखते हैं इन 1765 मुगल एंपरर जो की वैटरो बखसर में हार गया था उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं था कंपनी को बंगाल का दिवान बना दिया दिवान से मतलब है कि जिसका काम है रेविन्यू कलेट करना और इसी को बोलते हैं रेविन्यू कलेक्शन को बोलते हैं दिवानी दिवानी means the right of company to collect revenue from बंगाल और यही कंपनी चाहती थी के सारा का सारा जो पैसा है जो revenue कलेक्शन करने का राइट है उसके पास चले जाए जिस से इस पैसे से अब क्या होगा कि वो अपने जो भी वो यूद लड़ रहे बैटन लड़ रहे इंडिया में और कहीं हो उनको फ इंडिया से जो भी goods वागेरा purchase कर रही है उसके लिए वो gold या silver में payment करती थी और वो import करती थी gold and silver बिटेन से तो इससे हो क्या रहा था कि जो बिटेन से है न गोल्ड है वो भार जा रहा था इसमें हमें गहीं देखा कि बैटल अप्लासी के बाद जब उनके पास बहुत सारा पैसा आने लगा वो यहांके लोगों से पैसा लूटने लगे यहांके नवाब से पैसा लेने लगे तो उसके बाद उने अब यह जरूर्वत नहीं थी कि वो बिटेन से gold इंपोर्ट करें यहां से जो भी इंडिया से वो गूड्स करीते थे उसका पैमेंट अब वह ही इसी के पैसे से इंडियान रुपी से ही करने लगे थे तो इससे इंको डबल मैनिफित होने लगा क्योंकि जो भार से उनको gold इंपोर्ट करना था अब उसे पैमेंट नहीं करना है और यहां से जो गूड्स वो पर्चेस कर रहे हैं उसके लिए उसके लिए इंडियान रुपी को ही यूज कर रहे हैं तो यह पॉइंट भी बहुत इंपोर्टेंट है कि आफ्टर बैटल ऑफ प्लासी जो आउटफल ऑगोल्ड है बिटेन से वो बिलकुल बंद हो गया कम हो गया तो हमन नवावख बंगाल के अगेंस्ट उन्होंने लड़े दोनों ने अनफॉर्चनेटली बिटिशर्स की ही जीत हुई अब इस सिल को फाइदा क्या मिला देखिए रेविन्यूस फ्रॉम बंगाल क्योंकि अभी आपने देखा कि 1765 में मुगल एमपरा ने उन्हें धीवानी का लाइट भी देती है तो उसे रेविनी फ्रॉम बंगाल फैनांस कंपनी एक्सपेंसिस का कंपनी के चूम भी खर्चे होते थे जो अपने ऑफिसर्स रख रहे हैं उनको सैलेरी देना वो सारे खर्चे इसी से पूरे होने लगे और यहां से भारत से वो पॉर्टन खरीते थे सिल खरीते थे उसका पैसा भी अब उन्हें भार से लाने की ज़रूत नहीं है वो इंडिया से ही उसका पेमेंट करते थे इसी सब बीच में रॉबर्ट के लाइट जब अपने देश ब्रिटेन वापिस गया तो महाँ पे उसके अगेंस्ट क्या हुआ कि उसके अगेंस्ट अनकाउंटिड वैल का केस चला मतलब उसके पास इतना पैसा आया क्योंकि जो उसे नवाव बंगाल से बहुत सारे गिफ्ट लिये बहुत सारे पैसा लिया वहां से तो इसका जवाब वहां की जो बिटेन की जो पार्लेमेंट है उन्होंने उससे मांगा और उसके खिलाफ क केस चलाया दो बात में उसे हर केस में बरी कर दिया गया लेकिन रॉबर्ट कलाइब ने सुसाइट किया इन 1774 यहां पर मैं एक चीज एड़ करना चाहता हूं आपके बताना चाहता हूं कि बिटेन में जो क्लाइब के अगिन जो केस चला वह किसी बहुत ही ऑनेस्टे के कार बते डिस्ट्रिबूट हूं बिटेन में जो गाइस इस एनफ फो तोड़े आगे मिलते हैं नेक्स वीडियो में